हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel times of mathematics में। जी हाँ, HNB Garhwal university ने एग्ज़ाम से रिलेटेड 2021 का सबसे पहला नोटिस निकाल दिया है। तो देखिए, सबसे पहले हम इस नोटिस में जान लेते हैं क्या है। तो जो ये नोटिस निकाला गया है ये U.G और P.G के स्टूडेंट के लिए निकाला गया है, एग्ज़ाम से रिलेटेड नोटिस। तो U.G में मतलब जैसे हमारे BA, B.Sc और BCom के स्टूडेंट्स आ जाते हैं। P.G की बात अगर मैं करूं तो उसमें MA, M.Sc और MCom के स्टूडेंट आ जाते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम देख लेते हैं जो यहाँ पर बात की जा रही है ऑड सेमेस्टर के स्टूडेंट की बात की जा रही है। मतलब अगर आप थर्ड सेमेस्टर में हैं या फिफ्थ सेमेस्टर में हैं या सेवन सेमेस्टर में हैं या नाइन्थ सेमेस्टर में, अगर आप इनमें से किसी भी सेमेस्टर में हैं तो ये नोटिस आपके लिए है। अगर जो हम यहाँ पर बात करें फर्स्ट सेमेस्टर की, तो देखिए फर्स्ट सेमेस्टर का जो सेशन था वो काफ़ी लेट स्टार्ट हुआ था, इसलिए होंगे एग्ज़ाम फर्स्ट सेमेस्टर के भी, पर अभी इनमें ये डिस्कशन चल रहा है कि जो इनका एग्ज़ाम पैटर्न होगा कैसा होगा, कितने क्वेश्चंस होंगे। तो जैसे ही इससे रिलेटेड कोई भी नोटिस आएगा वो सबसे पहले आपको हमारे चैनल में मिल जाएगा। उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और बेल आइकन दबा लेना पड़ेगा। उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि सर ये एग्ज़ाम कब होंगे, तो ये जो एग्ज़ाम होंगे ये मार्च एंड में एग्ज़ाम होंगे। मतलब मार्च लास्ट में अगर आपके एग्ज़ाम होंगे तो इसका मतलब हम कह सकते हैं जो आपके एग्ज़ाम की date sheet आएगी वो मार्च के फर्स्ट वीक में, मतलब 10 मार्च से पहले पहले आपकी date sheet आ जाएगी। तो date sheet आने के लिए अगर आप चाहते हैं कि सबसे पहले पता चले तो आप नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा लें। अब देखिए पैटर्न समझ लेते हैं। जो सबसे बड़ा क्वेश्चन यहाँ बच्चों के दिमाग में आ रहा है कि सर एग्ज़ाम का पैटर्न कैसे होगा, हमें लिख के देना पड़ेगा या एमसीक्यू होगा, कैसा होगा। तो मैं आपको बता दूं, जैसे पिछली बार लास्ट टाइम आपके सीनियर्स के हुए थे MCQ OMR based question हुए थे, मतलब आपको हर क्वेश्चन के ऑप्शन मिलेंगे और जो आपका सही ऑप्शन होगा वो आपको टिक मार्क करना पड़ेगा। अगर आपने कभी OMR या MCQ question नहीं दी है तो आप मुझे नीचे कमेंट में करके बता दें, मैं उसके लिए भी आपके लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। काफ़ी बच्चों को ये भी दिक्कत होगी कि सर ये MCQ जो क्वेश्चन है हम कहाँ से पढ़े, कैसे करें। तो देखिए, आपको उसके लिए टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम आपके साथ हैं। यहाँ पर हमारे चैनल में लास्ट टाइम हमने हर सब्जेक्ट के अलग-अलग फैकल्टी रखी थी, जिसका रिस्पॉन्स हमें बहुत अच्छा मिला था। तो इस बार भी हमारी कोशिश रहेगी कि आपके एग्ज़ाम से पहले हर सब्जेक्ट के सारी MCQs आपको इस चैनल में हम प्रोवाइड करवाएंगे, तो इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ठीक है। अब बात करते हैं, ये जो बेसिक इन्फॉर्मेशन हमने आपको एग्ज़ाम से रिलेटेड दे दी, पर एग्ज़ाम देने से पहले आपको भरना पड़ेगा एग्जामिनेशन फॉर्म।
ठीक है, तो एग्जामिनेशन फॉर्म से रिलेटेड जो बहुत महत्वपूर्ण बातें हम उस पर पहले नज़र मार लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए, जो ये एग्ज़ाम डेट है, ये एग्ज़ाम डेट स्टार्ट हो चुकी है। 9 फरवरी से लेकर 28 फरवरी तक आप इस फॉर्म को ऑनलाइन भर सकते हैं। मतलब अगर आपको खुद भरना है फॉर्म तो आप इस साइट में जा सकते हैं W W dot online dot H N B G U dot A C dot in, और नहीं तो आप साइबर कैफ़े में जाके वहाँ पर अपना ऑनलाइन फॉर्म भरवा सकते हैं। ठीक है, अब देखिए, अगर किसी स्टूडेंट का फॉर्म लेट हो जाता है, मतलब वो 28 फरवरी तक फॉर्म नहीं भर पाता है, तो उसको हज़ार रुपये एक्स्ट्रा लेट फीस देनी पड़ेगी। तो आप, मैं यही कहूँगा कि आप जल्द से जल्द भर लें, लास्ट में भी ना जाए। लास्ट में जो साइट होती है सर्वर बिजी होने लगता है, जिसकी वजह से काफ़ी बच्चे टेंशन में आ जाते हैं। अब देखिए, आपने फॉर्म भर लिया तो जिस समय आप फॉर्म भरेंगे उसी समय आपको एक काम करना है, उसी समय उस फॉर्म का प्रिंट आउट निकलवा लेना है। साथ ही साथ जो आप ऑनलाइन फ़ीस सबमिट करेंगे उसकी जो स्लिप होगी, जो उसकी रिसिप्ट निकल कर आएगी, उसकी भी आपको क्या करनी है, प्रिंट आउट निकलवा लेना है, हार्ड कॉपी निकलवानी है और उस हार्ड कॉपी को अपने कॉलेज में 5 मार्च से पहले सबमिट करना है। 5 मार्च उसकी लास्ट तारीख है, तो 5 मार्च से पहले आपको उस सारा प्रिंट आउट को आपको कॉलेज में सबमिट करना है। ये थी आपकी जितनी भी एग्जामिनेशन फॉर्म से रिलेटेड इंफॉर्मेशन थी। अब बात आती है बैक वाले स्टूडेंट्स की। ठीक है, काफ़ी बच्चे भी यही कन्फ्यूजन में रहते हैं कि सर बैक है, मैं कैसे दूँ, कब भरूंगा, तो उसको भी मैं आपको यहाँ पर क्लैरिफाई कर देता हूँ। जो भी स्टूडेंट जिनकी बैक आई है, चाहे थर्ड सेमेस्टर में आई हो, चाहे फिफ्थ में हो, चाहे सेवन्थ में हो, चाहे नाइन्थ में हो, तो वो भी इस बार अपना ऑनलाइन फॉर्म भर दे, बैक का बैक का फॉर्म भर दे। अब क्या होगा, बैक का फॉर्म भर दोगे तो अब क्वेश्चन ये उठता है कि सर सारे सब्जेक्ट के पेपर एमसीक्यू हो रहे हैं, तो क्या बैक के भी एमसीक्यू होंगे? जी हाँ, आपके बैक के एग्ज़ाम भी एमसीक्यू होंगे। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा मौका है कि आप एमसीक्यू दे के अपनी जितनी भी बैक है क्लियर कर लें। तो यहाँ से आपको मैंने एक बैक का जितने भी इंफॉर्मेशन थी वो मैंने आपको दे दी। तो 28 फरवरी से पहले आप अपना फॉर्म भर लें और जो जो मैंने आपको बताया, फर्स्ट सेमेस्टर का नोटिस हो गया, पेपर कैसा होगा, पैटर्न, पेपर, पेपर का पैटर्न कैसा होगा, एमसीक्यू में कितने क्वेश्चन आएंगे, लास्ट टाइम जैसे 30 से 35 क्वेश्चन आए थे, तो अब इस, इस बार कितने आएंगे, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसी चैनल में मिलेगी। तो आप पहले तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.